केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह और मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने आज उत्तर प्रदेश के वाराणसी में अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन का शुभारंभ किया। इस दौरान कार्यक्रम को संबोधित करते हुए अमित शाह ने कहा कि देश में हिंदी और स्थानीय भाषाओं का कोई विवाद नहीं है। ये हिंदी प्रेमियों के लिए संकल्प का साल है, इसलिए स्वभाषा को आगे बढ़ाएं। साथ ही गृह मंत्री अमित शाह ने कहा कि हम सभी हिंदी प्रेमियों के लिए भी ये वर्ष संकल्प का रहना चाहिए। जब 100 साल आज़ादी के हो तो इस देश में राजभाषा और सभी स्थानीय भाषाओं का दबदबा इतना बुलंद हो कि किसी भी विदेशी भाषा का सहयोग लेने की आवश्यकता न हो। इसके साथ ही अमित शाह ने कहा कि अगर तुलसीदास ने अवधि में रामचरित मानस नहीं लिखा होता तो रामायण विलुप्त हो जाती और वीर सावरकर नहीं होते तो आज हम अंग्रेजी ही पढ़ रहे होते। आगे उन्होंने कहा कि सावरकर ने ही हिंदी शब्दकोश बनाया था, अंग्रेजी हम पर थोपी गई थी। उन्होंने कहा कि हिंदी के शब्दकोश के लिए काम करना होगा और इसे मजबूत करना होगा। इसके अलावा अमित शाह ने कहा कि देश के प्रधानमंत्री मोदी ने गौरव के साथ हमारी भाषाओं को दुनिया भर में प्रतिष्ठापित करने का काम किया है। पहले अंग्रेजी नहीं बोलने से लोगों के अंदर हीनता का भावना थी, लेकिन आने वाले समय में हिंदी नहीं बोलने से ऐसी भावना आएगी। राजभाषा का विकास तभी हो सकता है जब स्थानीय भाषा मजबूत हो। ये दोनों पूरक हैं। वहीं आज़ादी के अमृत महोत्सव के तहत मैं देश के सभी लोगों का आह्वान करना चाहता हूं कि स्वभाषा के लिए हमारा एक लक्ष्य जो छूट गया है, हम उसका स्मरण करें और उसे अपने जीवन का हिस्सा बनाएं। हालांकि हिंदी और हमारी सभी स्थानीय भाषाओं के बीच कोई अंतर विरोध नहीं है। पहले हिंदी भाषा के लिए बहुत सारे विवाद खड़े करने का प्रयास किया गया था, लेकिन वो वक्त अब समाप्त हो गया है। देश के प्रधानमंत्री ने गौरव के साथ हमारी भाषाओं को दुनिया भर में प्रतिस्थापित करने का काम किया है।
कोई भी सरकारी परिपत्र, अधिसूचनाएं तब तक लोकभोग्य नहीं होती है जब तक जन आंदोलन में परिवर्तित नहीं होती। और ये राजभाषा को गति देने का जो जरिया है अखिल भारतीय राजभाषा सम्मेलन, उसको भी दिल्ली के गलियारों से बाहर निकालने का हमने 2019 में ही निर्णय कर लिया। मगर दो साल कोरोना काल रहा, हम नहीं कर पाए। मित्रों, मेरे लिए भी एक बहुत हर्ष का विषय है कि आजादी के अमृत महोत्सव के वर्ष के अंदर पहली बार राजभाषा का सम्मेलन राजधानी के बाहर लाने में हमें सफलता मिली।